दोस्तों आज हम रिव्यू करने वाले हैं नेट्फिक्स की यू इस सिरीज का बहुत दिनों से काफी सरमित्री से सिजेस्ट कर रहे थे और मैं भी देखना चाह रहा था पर दो सिजन्स अल्रेडी रिलीज हो चुके थे और थोड़ा समय निकालना मुश्किल हो रहा था पर प बात करेंगे इसका पहला सिजन 26 दिसंबर 2018 को रिलीज हुआ था दूसरा सिजन ठीक एक वर्ष के बाद में 26 दिसंबर को ही 2019 में रिलीज हुआ और इसका तीसरा सिजन भी रिलीज होने वाला है जो बताया जा रहा है कि इस वरज 2021 के अंत में रिलीज होने वाला है कुल मिला कर इसके जो दो सिजन्स रिलीज हुए हैं उनमें लगबग 45 से 50 मिनिट के 10-10 एपिसोड से कुल मिलाकर 20 एपिसोड से तो अगर आप इसे देखना चाहते हैं तो कम से कम आपके पास में 22 से 23 घंटे होने चाहिए देखिए यू सच में सर्प्राइजिंग थी मतलब सर्प्राइजिंग कहूँ या वियर्ड कहूँ जो भी हो या दोनों ही हम कह सकते हैं और वैसे मुझे पता था कि भाई ये चीज वियर्ड होने वाली है क्योंकि बहुत सार मित्रों ने कमेंट सेक्शन में अलरडी मुझे बता दिया था कि भाई यू को देखो कुछ बहुत ही ज़दा वियर्ड सी यसी बात है यहाँ पर हो रही है तो आप सब के दोस्तों के कमेंट्स तो मन में थे ही तो मैंने मन बना कर ही रखा था उससे आप एगरी करे या ना करे पर फिर भी यह सीरीज एंगेजिंग है इसमें कोई संदे नहीं और मैं देख रहा था जब मैंने सिजन वन ही देखना शुरू किया ना तो देख रहा था सीरीज कैसे हमारे थौट्स को हमारे विचारों को मैनुपलेट करने का प्रयास कर रही है और मज़ा आ रहा था मुझे जो सिरीज करने का करने की कोशिश कर रही थी प्रयास कर रही थी हलाकि मैनुपलेट तो नहीं कर पाई पर बहुती बढ़िया कोशिश थी उनकी बहुत बढ़िया प्रयास था हमारे thoughts को manipulate करने का ये इसमें कोई संदे नहीं है और मुझे season 1 पसंद आया मतलब जिस प्रकार से उन्होंने ये सारी बाते दिखाने की कोशिश की है उस दृष्टी से मैं कह रहा हूँ जो ये series कहना का प्रयास करती है उस दृष्टी से मैं नहीं कह रहा तो मुझे season 1 पसंद आया और उसके बाद मैं तुरण season 2 भी देखने के लिए बैट गया और एक के बाद एक मैंने दोनों ही seasons complete कर दिये थे और season 2 मुझे season 1 से भी जादा पसंद आया मतलब हर प्रकार से हर दृष्टी से season 2 season 1 से बेटर था सबसे बड़ी बात season 2 की ये थी अच्छी बात कि वो unpredictable था बिल्कुल क्योंकि season 1 को अगर हम देखे न तो वो काफी हद तक predictable था मतलब जैसे ही वो series शुरू होती है न पहला episode ही जहां से शुरू होता है वही से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जो और बेक इन दोनों का ये जो भी था वो relation कहे या जो भी था वो ये कहानी कहा जाने वाली है ये हम शुरूवात में बड़े ही आराम से गेस कर सकते हैं और जो फिर season 1 के ending में होता है वो उतना surprising नहीं था पर फिर भी जिस प्रकार से उनने इस पूरी journey को उनकी दिखाया है इसके अलबा जो को जिस प्रकार से उनने प्रेजेंट किया है जो के thoughts जो के अंदर हम जिस प्रकार से जाग कर देख पाते हैं कि भाई वो क्या सोच रहा है इसके लवा जोका जो एक छुटकुसा पडोसी था मासूम बेचारा पाको साथ ने ही पाको के बार में जो बाते हमें दिखाई देती है या बेक की लाइफस्टाइल कैसी है वो बाते जानना देखना काफी इंटरेस्टिंग था क्योंकि वो सब कुछ जब तक हम ध्यान से नह क्या कहने का प्रयाज करती है इसलिए बलही एंडिंग प्रेडिक्टेबल था पर फिर भी हमें हमारा इंटरेस्ट बना रहता है शुरू से आखिर तक सिरिस बिल्कुल एंगेजिंग थी इसमें कोई संदे नहीं और फिर अगर सिजन टू के हम बात करे तो वहाँ पर देख उसका नया जीवन नय पडोसी नया काम और एक अमीर लड़की लव क्वीन नाम की उसके जीवन में आती है जो बिल्कुल ही मतलब सोचा नहीं था जिस प्रकार से वो उसके जीवन में इंटरी करती है ऐसा कुछ होगा तो वो एक इंटरेस्टिंग पार था शुरूआत सही लव क्वीन का कारेक्टर साथ में ही केंडिस उसके पीछे पड़ी हुई है तो बहुत सारी ऐसी बात शुवात में ही उन्होंने दिखा दी है और उस दुरूच्चे से हम देखे तो सिजन टू की कहानी कही पर भी वो लेकर जा सकते थे उस कहानी को इसलिए सिजन टू बिल लगी जैसे देखिए जो गोल्डबर के करेक्टर के लिए जैसी परसनलिटी चाहिए वो पेन बैजली पर बिल्कुल परफेक्टली सूट करती है इसके अलबा बेक की बात करें तो क्या कहूं मैं उस करेक्टर के लिए थोड़ा सा भुंदू, बुद्धू या फेल्ड पो पीज सैलिंजर पहले सेजर में जो करेक्टर था, इन सभी करेक्टर को जिन रिस्पेक्टिव एक्टर ने प्ले किया है, सभी के परफॉमंसे बढ़िया थे, कास्टिंग भी मुझे सभी की पसंद आई, पर देखिए ये एक ऐसी सिरीज है जिसको लेकर अलग-लग लोगों अंदर से हेट कर सकते हैं, क्योंकि वो है ही उस प्रकार के करेक्टर, तब मैं यहाँ पर कुछ भी बताने नहीं वाला हूँ, क्योंकि मुझे इन दोनुई करेक्टर के बारे में बहुत सारी बाते कहनी है, पर उसके लिए मैं अलग से इसकी फिलोसोपी वाला वीडियो अप्लोड कर दूँगा, तो हाँ, कुछ-कुछ लोगों को थोड़ा सा कन्फ्यूजिंग यह सिरीज लग सकती, कि आखिर यह कहने का प्रयास क्या करती है, जो गोल्डबर के बारे में, ग्वेनिवर बेक के बारे में, क्या उद्देश है इस सिरीज का, पर देखिए, ध्यान से इस सिरीज को देखेंगे, तो इसका जो उद्देश्य है, वो सिरीज की शुरुवात में उन्होंने बता दिया है, कि हमें क्या दिखाना है, हम क्या दिखाना चाहते हैं, और वो क्या कहना चाहते हैं, इसके बारे में हम हमारे, इसके फिलोसोफिय एक्स्पिनेश से इस series के वो बिल्कुल clear थे इसमें कोई संदे नहीं और बिल्कुल उसी प्रकार से उन्होंने इन characters को कहानी को आगे उन्होंने बढ़ाया है डेवलप किया है हाला कि इस series के कुछ-कुछ बाते हैं हमें थोड़ी सी जाकर देख सकता है और उसके साथ में ही वो जिस club में वगरा जाती है वहां पर वो उसके इर्दगिर्दी रहता है जो पर फिर भी बेक को कभी भी संशे नहीं होता वो उसको देख नहीं पाती ये बाते थोड़ी से हमें odd लगती है इसके अलावा कुछ-कुछ बातों को जादा ही बढ़ा चड़ा कर दिखाया है एक्जेजरेट किया है वो आवशक भी था तो इन सारी बातों के बारे में हम बात करने वाले हैं हमारे philosophy explanation वाले वीडियो में मैं यू के first season को दूँगा 7.58 of 10 stars और second season को में दूँगा 8.58 of 10 stars बैंटर guidance की कोई भी आवशकता नहीं ह और theme भी adult है इसकी violence वगरा है तो परिवार के साथ में देखने जैसे तो यह चीज बिलकुल भी नहीं है बच्चों के लिए बिलकुल भी नहीं है बाकि आपने अगर इस series को देखा है तो आपका experience कैसा रहा मुझे आपने नीचे comment में जरूर बताइए और हमारा philosophy explanation वाला इस